नमस्कार दोस्तों, जय माँ लक्ष्मी। आपने अपने जीवन में बहुत कठिन समय देखा है, लेकिन आने वाले अगले 24 घंटे के राशिफल में आपका बेड़ा पार होने वाला है। दोस्तों, आपने कई सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें तरह तरह की बातें की जाती हैं, लेकिन उसमें से कुछ भी आपकी राशि में सत्य नहीं बैठता है। इसलिए आज हम आपको सत्यता के साथ में एक बड़ी बात बताने वाले हैं। अब आपकी किस्मत घोड़े से भी तेज दौड़ने वाली है, कोई आपका साथ दे या फिर ना दे, लेकिन यह राशिफल आप लोगों के लिए बहुत खास रहने वाला है। आज का राशिफल पंचांग की गणना के अनुसार बनाया गया है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन आपसे निवेदन है कि आप तीन बड़ी गलतियां मत करिएगा, वरना आपकी किस्मत एक फटे गुल्लक की जैसे हो जाएगी, जिसमें आप भले ही कितना भी पैसा डाल लें, लेकिन किस्मत आपका साथ नहीं देगी और आप अच्छे पल को खर्च कभी नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आपने इन खास बातों को जान लिया, अगर आपने इन बातों को अपने जीवन में अपना लिया, तो आपको बता दें कि यकीनन मानिए कि इस ज़माने में तो क्या ब्रह्मांड में भी कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि कोई भी व्यक्ति आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता है, क्योंकि आप सभी को बता दें कि आपके राशि के जातक अपने जीवन में सुख में स्थितियां लेकर आते हैं, लेकिन इस समय काफ़ी परेशान चल रहे हैं आप और चिंतित भी चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों, पिछले कुछ समय से आपके जीवन में बहुत सारी परेशानियां, तकलीफ़ें आई हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि आपके जीवन में जितनी भी तकलीफ़ें आई हैं, इनका सामना आपने डट कर किया है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के बारे में कुछ ऐसी खास जानकारियां देने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। आपको बता दें कि अब आपके जीवन में नए परिवर्तन होंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले, राशिफल जानने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब पक्के से कर लें, ताकि हमारे द्वारा बताई गई प्रत्येक जानकारी आप सभी को मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में जो जानकारी हम आपको बताएंगे, उन सभी जानकारियों को आपके कान लगा करके ध्यान से आपको सुनना होगा, अच्छे से समझना होगा। इसलिए दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो में बताई गई सभी बातों को ध्यान से सुनना, क्योंकि दोस्तों इतनी खास और महत्वपूर्ण जानकारी आपको बार-बार नहीं मिलेगी। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। हम आपको गारंटी देते हैं कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को अवश्य मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके महाराशि फल के बारे में। यह समय आपके लिए कुछ उलझनों से भरा रहने वाला है। इसके साथ ही साथ आपके राशिफल में नए परिवर्तन हैं, उसे स्वीकार कीजिए। अपनी परेशानियों को समझाइए। कार्यशैली, दिनचर्या, व्यायाम आदि पर ध्यान देने की आवश्यकता है। लोगों की बातों को ना समझने से कुछ गलतफहमियां हो सकती हैं। नकारात्मकता की वजह से दिक्कतें बढ़ सकती हैं। जिन लोगों का आपके स्वभाव, विचारों पर नकारात्मक बदलाव है, ऐसे लोगों से दूरियां बनाकर रखें। और इसी के साथ ही साथ आपके लिए दिन शुभ है। आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाएंगे। आपको लाभदायक परिणाम भी प्राप्त होंगे। किसी दोस्त के माध्यम से आय के अतिरिक्त स्रोत मिलने की आवश्यकता है तथा कुछ समय से चल रही अस्त व्यस्त दिनचर्या में भी आज कुछ सुधार देखने को मिलेगा। परिवारजनों के साथ में कुछ समय व्यतीत करने, वार्तालाप करने से किसी विशेष मुद्दे का समाधान निकलेगा, संबंध मधुर रहेंगे। किसी मित्र से अच्छा उपहार मिलने की संभावना है। और हाँ, कहीं पर भी निवेश करने या महंगी वस्तु खरीदने से पहले उचित सोच विचार अवश्य कर लें। कई मामलों में धीरज और धैर्य रखना बहुत आवश्यक है आप सभी लोगों के लिए। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि पैसा आपके पास आता है और अगर नहीं टिकता है तो थोड़ा सतर्क रहना होगा, क्योंकि दोस्तों ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना आपके भविष्य के लिए अच्छा नहीं रहेगा। सुखी संबंध जीवन रहेगा, किसी को कोई तकलीफ आपकी वजह से ना हो, इसका खास ध्यान रखिएगा। दोस्तों, आप लोगों को एक कार्य पर भी ध्यान देना है। दोस्तों, नए कार्य प्रणाली पर विशेष रूप से ध्यान रखें। दोस्तों, इंसान आपको गिराने का कितना भी प्रयास करे, लेकिन इस समय आपको अपनी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। आगे बढ़ते रहिए, जीवन में सफल होते रहिए, तभी आप एक अच्छे और सफल इंसान बन सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही साथ जिसने किसी भी क्षेत्र में नौकरी पाने के लिए अच्छी अधिक परीक्षाएं दी हैं तो उसमें सफलता अवश्य से मिलेगी, जिसके चलते खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा। जो लोग पार्ट टाइम जॉब करने की सोच रहे हैं या बेरोजगार हैं तो उनका भी यह समय बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको नौकरी के लिए कहीं से बड़ा ऑफर मिल सकता है। अब दोस्तों बताते हैं कि आपकी एक और चीज़ बारे के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि आप लोगों को देवताओं की तरफ से कुछ बड़े संकेत मिल सकते हैं। दिनचर्या में व्यस्त रहेंगे। इस समय सकारात्मक रहते हुए आसपास के लोगों के साथ में मेल मिलाप आपको बढ़ाना चाहिए, लेकिन ध्यान रखें दोस्तों, डिस्टेंस मेंटेन रहें। सहकर्मी व अधीन वस्तुओं के बदले सुर परेशान कर सकते हैं। व्यापार में नई शुरुआत के लिए आर्थिक तंगी रह सकती है, लेकिन ईश्वर की कृपा से आपके कार्य जल्द बनेंगे। यदि किसी गंभीर बीमारी के चलते दवाइयों का सेवन आप करते हैं तो इससे खाना ना भूलें। विद्यार्थी आज विदेश में किसी प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। आपकी जिम्मेदारियां अधिक रहेंगी, क्योंकि दोस्तों छोटे बच्चे भी आज आपसे किसी वस्तु की फरमाइश कर सकते हैं। माता-पिता के साथ आप किसी कार्यक्रम में जाने का मौका मिलेगा। आपका कोई अपना परिजन आपसे मेल मिलाप करने आ सकता है। किसी काम को भाग्य के भरोसे छोड़ेंगे तो आप सफलता हासिल नहीं कर पाएंगे। कोई पुराना निवेश आज आपके लिए लाभदायक साबित होगा, लेकिन दोस्तों कार्य के क्षेत्र में विरोधी सक्रिय रह सकते हैं और आपके बनते हुए कार्य को बिगाड़ने की पूरी कोशिश करेंगे।
किसी संपत्ति की प्राप्ति के लिए आज का दिन काफ़ी बेहतर रहेगा। आपकी नौकरी में परिवर्तन होने की संभावना बनती दिखाई दे रही है। वहीं राजनीतिक संबंधित व सामाजिक जीवन के दायरे को उच्च की ज़रूरत रहेगी। इस समय में दोस्तों आप लोगों को मौसम अवगामों के कारण स्वास्थ्य में उभर रही पीड़ाओं से आपको थोड़ा सा संभल कर रहना चाहिए, वरना परेशान हो सकते हैं। खान पान के स्तर को कमज़ोर ना करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। किंतु पूंजी निवेश व खनन आदि के कामों में बरकत दर्ज करने में सक्षम रहेगा। वहीं इस सप्ताह के तीसरे भाग में दोस्तों घर परिवार में मांगलिक कार्य को पूरा करने में ध्यान देते हुए रहेंगे। भाई और बहनों के मध्य सामंजस्य की स्थिति बनी रहेगी। यदि आप विदेश, देश में दूरस्थ स्थानों पर आजीविका के लिए जाने के विचार में हैं तो काफ़ी सफल रहेंगे। वहीं सप्ताह के द्वितीय भाग में वैवाहिक जीवन में काफ़ी खुशी के पल रहने वाले हैं। यदि आप विवाह के योग्य हैं तो अनुकूल जीवन साथी आपसे जुड़ सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप राजनेता हैं तो विरोधी पक्ष को निशाना बनाते हुए उन्हें करारा जवाब मिल सकता है। वहीं सप्ताह के अंतिम भाग में स्वास्थ्य में रोग व पीड़ाओं के उभरने से कुछ परेशान रह सकते हैं। अतः अपनी सोच बूझ के क्रम को कमज़ोर ना करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ग्रह गोचर कुछ इस तरह से बहुत ही शुभ व सकारात्मक नहीं रहेगा। किसी भी समस्या या विवाद को दूर करने में आप लोगों को अपने पिता या फिर गुरु समान व्यक्तियों का पूरा सहयोग व समर्थन मिलेगा। यदि आप अपने प्रेम संबंध को प्रगाढ़ करना चाहते हैं तो अपने लव पार्टनर के प्रति ईमानदार रहें और अपने रिश्ते में पारदर्शिता बनाए रखें। इस समय दोस्तों आप अपनी दिनचर्या और खान पान का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता है, अन्यथा आपकी राशि के जातक मौसमी बीमारी के शिकार हो सकते हैं। आप अपनी बुद्धि व विवेक से अपने कारोबार को विस्तार देने में कामयाब होंगे। इस संबंध में की जाने वाली यात्राएं सुखद एवं सफल साबित होंगी। थोक कारोबार करने वाले व्यापारियों के लिए समय ज़्यादा अनुकूल व लाभप्रद रहेगा। सप्ताह के मध्य में किसी कार्य विशेष को करने में ससुराल पक्ष से विशेष सहयोग व समर्थन मिलेगा। कार्य के क्षेत्र में सीनियर आप पे मेहरबान रहने वाले हैं। सप्ताह के उत्तरार्ध में दोस्तों आपको पूर्व में किए गए परिश्रम एवं प्रयास का शुभ फल प्रदान हो सकता है। इस दौरान प्रयास करने में उन्हें बड़ी सफलता मिलेगी। घरेलू महिलाओं का अधिकांश समय धार्मिक कार्य में लग सकता है। सप्ताह के अंत में धर्म यात्रा के योग बनेंगे। दोस्तों प्रेम प्रसंग की दृष्टि से यह पूरा समय आप लोगों के लिए अनुकूल है। लव पार्टनर के साथ में रिश्ता और मजबूत दिखाई देगा। परिजन प्रेम को स्वीकार करके विवाह के लिए हरी झंडी दिखा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन सुखमय बना रहेगा, सेहत सामान्य रहेगी। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह समय आपके लिए पूरी तरह से अनुकूल रहने वाला है।
यदि बीते समय में आपके प्रेम प्रसंगों में दिक्कतें थीं तो इस समय दोस्तों किसी मित्र की मदद से वह दूर हो जाएंगी। सारी गलतफहमियां दूर होंगी। लव पार्टनर के साथ प्रेम में आप खोए रहेंगे। वहीं इस समय पर आपको कोई भी इस सप्ताह की शुरुआत से दोस्तों आपको सपनों को सजाने व कामों को पूरा करने में काफ़ी प्रगति बनी हुई रहेगी, जिससे आप लगातार उत्साहित होते रहेंगे। कहने का अभिप्राय दोस्तों ये है कि संबंधित आजीविका के क्षेत्र में शानदार सफलता की स्थिति बनी हुई रहेगी। यदि आप सक्षम अधिकारी हैं तो संबंधित विभाग के कर्मचारियों को उत्साहित करने के लिए उन्हें पदोन्नति देने का मूड अच्छा रहेगा, क्योंकि चंद्रमा का गोचर संबंधित कार्य व कारोबार को उच्च करने के अवसरों को देने वाला रहेगा। वहीं सप्ताह के मध्य भाग तक धन कमाने व अंतरजनपदीय इकाइयों को संभालने के अवसर रहेंगे। दोस्तों प्रेम संबंध के लिहाज से ये समय अनुकूल रहने वाला है। यदि आप अध्ययनी अधिरत हैं तो विषयों में पकड़ बनाने की आवश्यकता रहने वाली है, किंतु सप्ताह के तृतीय भाग में दोस्तों गोचरीय प्रभाव के कारण स्वजनों से मिलने या फिर कामों को साधने के लिए थोड़ा सा आप बाहर जा सकते हैं। दोस्तों इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि सेहत में नरमी की स्थिति रहेगी। इस समय की शुरुआत से सपनों को सजाने व कामों को पूरा करने में प्रगति बनी हुई रहेगी, जिससे आप लगातार उत्साहित होते रहेंगे। कहने का अभिप्राय ये है कि संबंधित आजीविका के क्षेत्रों में शानदार सफलता की स्थिति बनी हुई रहेगी। यदि आप सक्षम अधिकारी हैं तो संबंधित विभाग के कर्मचारियों को उत्साहित करने के लिए उन्हें पदोन्नति देने का मूड रह सकता है, क्योंकि चंद्रमा का गोचर संबंधित कारोबार को उच्च करने के अवसरों को देने वाला रहेगा। वहीं सप्ताह के मध्य भाग तक दोस्तों धन कमाने तक अनपदीय आप लोगों की उपलब्धि रहने वाली है। दोस्तों संतान को कोई आपकी बात बुरी लग सकती है, इसलिए आप बहुत ही सोच विचार के साथ बोलें। दोस्तों जीवन साथी के साथ डिनर डेट पर जाने की योजना बना सकते हैं। आप अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुण्य के कार्य में भी लगा सकते हैं। दिन में किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के लिए रह सकते हैं। आपने यदि पहले कोई निवेश किया था तो वह आप लोगों के लिए अच्छा लाभ लेकर आ सकता है। बिजनेस में आप कोई जोखिम उठाने से बचें, नहीं तो बाद में आपको पछतावा हो सकता है। आपके किसी मित्र की सेहत में गिरावट होने के कारण आप उनके लिए कुछ रुपयों का इंतजाम भी कर सकते हैं। परिवार में किसी सदस्य की कोई बात बुरी लग सकती है, लेकिन फिर भी आप उनसे कुछ नहीं कहेंगे। नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने बॉस से तालमेल बनाकर चलना बेहतर रहेगा। जो जातक नौकरी की तलाश में परेशान चल रहे हैं, जिसमें आपको जीवन साथी से बातचीत कर कर चलना बेहतर रहेगा। कार्य के क्षेत्र में दोस्तों काम की अधिकता होने के कारण आप व्यस्त रहेंगे। आप इस समय सकारात्मक रहते हुए आसपास के लोगों के साथ में मेल मिलाप बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन ध्यान रखें दोस्तों कि रेजिस्टेंस मेंटेन रहे। सहकर्मी व अधीन वस्तुओं के बदले सुर परेशान कर सकते हैं।
व्यापार में नई शुरुआत के लिए आर्थिक तंगी रह सकती है, लेकिन ईश्वर की कृपा से आपके कार्य जल्द बनेंगे। यदि किसी गंभीर बीमारी के चलते दोस्तों दवाइयों का सेवन आप करते हैं तो इसे खाना ना भूलें। विद्यार्थी आज विदेश में किसी प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। आपकी जिम्मेदारियां अधिक रहेंगी क्योंकि दोस्तों छोटे बच्चे भी आज आपसे किसी वस्तु की फरमाइश कर सकते हैं। माता-पिता के साथ किसी कार्यक्रम में जाने का मौका मिलेगा। कोई अपना परिजन आज आपसे मेल मिलाप करने आ सकता है। किसी काम को भाग्य के भरोसे यदि छोड़ेंगे तो उसमें आप असफलता हासिल कर सकते हैं। कोई पुराना निवेश आज आपके लिए लाभदायक साबित होगा, लेकिन दोस्तों कार्य क्षेत्र में विरोधी सक्रिय रहेंगे और आपके बंधे हुए काम को बिगाड़ने की कोशिश कर सकते हैं। किसी संपत्ति की प्राप्ति के लिए आज का दिन आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है। दोस्तों आपको बता दें कि दुश्मन द्वारा की गई टिप्पणी आपकी गले की फांसी बन सकती है। मैनेजमेंट के विद्यार्थियों के लिए दिन परेशानियों से भरा रहेगा। परिवार के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा। लाइफ पार्टनर से आपके संबंध मजबूत होंगे। सेहत संबंधी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों परिवार के किसी मुख्य सदस्य के स्वास्थ्य में सुधार आने से आपके चेहरे पर खुशी आएंगी। विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर कुछ गंभीर हो जाएं, जिससे पुराना नुकसान भी पूरा कर सकते हैं। वह दोस्तों बता दें वर्क स्पेस पर पूरा दिन उत्साह से भरा रहेगा। बदलते मौसम को ध्यान में रखें, सर्दी की समस्या से आप परेशान रह सकते हैं। दोस्तों लाइफ पार्टनर के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। दोस्तों परिवार के साथ में खुशियों के पल बिता सकते हैं। उच्च शिक्षा विद्यार्थियों को प्री प्लान वर्क में सफलता दिलाएगी। परिवार के साथ किसी ट्रिप की योजना बन सकती है। किसी ऑर्डर के लिए दोस्तों ऑफिस से जुड़े हुए कार्यों को यात्रा करनी पड़ सकती है। दाम्पत्य जीवन में नए सदस्य के आने से खुशहाली भरा माहौल रहेगा। दोस्तों सेहत के मामले में दिन आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित होगा। परिवार के साथ आपके संबंध बेहतर रहेंगे। विद्यार्थी सकारात्मक सोच के साथ में अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे। मार्केटिंग बिजनेस में आपको सतर्क रहना होगा। वर्क स्पेस पर आलस्य के चलते किसी गुस्से को झेलना पड़ सकता है। दोस्तों यात्रा में आपको कुछ बदलाव करने होंगे। सामाजिक स्तर पर पोस्ट को लेकर के आप थोड़ा परेशान रहेंगे। परिवार में किसी कारण से संबंध में तालमेल बैठ सकता है। दाम्पत्य जीवन में भावनाओं का सम्मान करें। खिलाड़ी कुछ थकान महसूस कर सकते हैं। जीवन में बदलाव करें, मानसिक शांति की प्राप्ति होगी। दोस्तों माता से धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आप किसी कारोबार के लिए समझौता कर सकते हैं। व्यवसाय से वृष्टि संबंधी कुछ धन का निवेश कर सकते हैं। जो लोग सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत हैं उनके मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेगी और आपके द्वारा किए गए कार्यों की सराहना दिखाई देगी।
दोस्तों, प्रेम जीवन जी रहे लोग अपने प्रेमी के साथ रोमांटिक डिनर पर जाने का मौका मिल सकता है। जो लोग रोजगार की तलाश में इधर उधर भटक रहे हैं, उन्हें भी मनचाहा रोजगार मिल सकता है। जो लोगों से दूर नौकरी कर रहे हैं, दोस्तों, ये आप लोगों के लिए तरक्की लेकर आने वाला है। आपकी तरक्की के नए नए मार्ग खुलेंगे और आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। कार्य के क्षेत्र में आपके किसी साथी को आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। यदि आपके आसपास में कोई वाद विवाद हो तो आप उसमें चुप्पी लगाएं, नहीं तो वह कानूनी हो सकता है। आप अपनी पारिवारिक समस्याओं को लेकर कुछ परेशान रहेंगे। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है। ऑनलाइन काम कर रहे लोगों के ऊपर काम का बोझ अधिक रहेगा। किसी छोटी दूरी की यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है। आपको संतान के लिए करियर को लेकर कोई महत्वपूर्ण फैसला लेना पड़ सकता है। परिवार के सदस्यों के साथ में आप किसी मांगलिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं, जहां आपकी कुछ रसूखदार लोगों से मुलाकात होगी। माता जी को आंखों व पैरों से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं, जिसमें आप ढील देने से बचें। यदि आपके ऊपर कुछ पुराना कर्ज था तो उसे भी आप काफ़ी हद तक उतारने में सफल रहेंगे। यह समय सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। कार्य क्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच का लाभ उठाएंगे। आपके साथियों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। अपनी समस्याओं को शांत रहकर सुलझाएंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ किसी पिकनिक आदि में जाने की योजना भी आप बना सकते हैं। आपके घर किसी परिजन का आगमन हो सकता है, जिससे माहौल काफ़ी खुशनुमा रहेगा। छोटे बच्चे आपके साथ मौज मस्ती करते नजर आएंगे, जिससे आपकी चिंताएं भी कम होंगी। यह समय आपके लिए उत्तम संपत्ति का समय रहने वाला है। दोस्तों, पैतृक संपत्ति की प्राप्ति होने से आपकी संपत्ति में इजाफा हो सकता है। आप किसी से अहंकार भरी बात ना करें, नहीं तो ईश्वर की नज़र आपके ऊपर पड़ सकती है। इसलिए हमेशा सब लोगों से सद्गुणों की भावनाएं उत्पन्न कर कर चलें। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ विशेष बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, जो लोग इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं, लक्ष्मी माँ उन्हें छोड़कर चली जाती हैं। दोस्तों, कौन से कार्य हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए, आइए जानते हैं। नंबर एक, धन को सोच समझ कर खर्च करें। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं कि जो लोग धन को सोच समझ कर खर्च नहीं करते हैं, वह आगे चलकर परेशानियां उठाते हैं। धन की बचत करनी चाहिए। धन की बचत व्यक्ति को पूरे वक्त से बचाती है। जो लोग धन आने पर उसे इधर उधर खर्च कर देते हैं, वह बुरा वक्त आने पर मुसीबतों का सामना करते हैं। नंबर दो, धन का अहंकार कभी ना करें। दोस्तों, धन आने पर अहंकार अन्य प्रकार की बुराइयों से दूर रहना चाहिए। धन आने पर व्यक्ति को कभी भी अपने संघर्ष के दिनों को नहीं भूलना चाहिए। धन आने पर व्यक्ति को धैर्य और गंभीर हो जाना चाहिए।
धन आने पर अहंकार भूल करके भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अहंकार करने वालों को माँ लक्ष्मी पसंद नहीं करती। ऐसे व्यक्ति को अपना आशीर्वाद कभी नहीं देती। नंबर तीन, दूसरों का अहित ना करें। दोस्तों, धन आने पर कभी भी इसका प्रयोग दूसरों को हानि पहुंचाने के लिए नहीं करना चाहिए। दोस्तों, इससे आप लोगों को लाभ नहीं मिलेगा वरना। दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, अब बिना देरी किए हुए हम बात कर लेते हैं आपके एक और ख़ास राशिफल के बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें, कार्य विशेष पर ध्यान देने की आवश्यकता रहने वाली है। इसके साथ ही साथ पति पत्नी का रिश्ता विश्वास पर टिका होता है। यदि वह एक दूसरे पर विश्वास नहीं करते तो एक अच्छे साथी वह नहीं बन सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आपको कार्य करना है। किसी भी वस्तु से दोस्तों आपको डरना नहीं है। आपका पैसा तभी आपके काम आएगा जब आप उसको संचित करेंगे। ये बात भली भांति जान लें, नहीं तो दोस्तों आपको आने वाले समय में पछताना पड़ सकता है। साथ ही आपको बताएं कि आपके बहन का स्नेह आपको आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहन देगा, लेकिन ध्यान रहे कि छोटी-मोटी बातों पर आपा खोने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे आपके हितों को नुकसान पहुंच सकता है। दोस्तों, प्यार बाहर की तरह होता है, फूल और रोशनी और तितलियों से भरा हुआ। आज आपका रोमानी पहलू उभर कर आ सकता है। दोस्तों, अहम लोगों से बातचीत करते वक्त आपको अपने आँख कान खुले रखने चाहिए। दोस्तों, हो सकता है कि आपके हाथ कोई कीमती बात या फिर विचार लग जाए। दोस्तों, घर के लोगों के साथ में बातचीत करने के दौरान आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जिसे घर के लोग कुछ नाराज़ हो सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद घर के लोगों को मनाने में आपका काफ़ी समय जा सकता है। ध्यान रहे कि विवाह के बाद में कई बातें ज़रूरत से आगे बढ़कर अनिवार्य हो जाती हैं। दोस्तों, आज ऐसे ही कुछ बातें आज आप लोगों को व्यस्त रख सकती हैं। इसके साथ ही साथ आपको बता दें दोस्तों कि यदि आपका प्रेमी आज सहकर्मियों के साथ में छोटे-मोटे मुद्दों से विचलित लगता है तो दोस्तों बहुत अधिक दबाव डाले बिना आपको अपना समर्थन देना सबसे अच्छा रहने वाला है। हालांकि समस्या जल्दी ही अपने आप हल हो सकती है, लेकिन दोस्तों हो सकता है कि आपका साथी अभी आश्वासनों के प्रति ग्रहणशील ना हो। दोस्तों, यदि आवश्यक हो दोस्तों तो आप उन्हें बताएं कि आप वहाँ हैं, लेकिन दोस्तों फिर अन्य मामलों पर ध्यान भी केंद्रित करें। उन्हें अपनी भावनाओं पर स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए जगह देना आपके लिए आवश्यक हो सकता है।
रोमांस तथा प्रेम के खेल का आनंद लेने के लिए आपको प्रयास करते रहना चाहिए। इसी बीच अपनी कल्पना के घोड़े दौड़ाएं और दोस्तों पार्टनर के साथ में कुछ यादगार पल स्थित करें। याद रखें कि कोई भी संबंध संपन्न नहीं होता, बस अच्छे पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करके इसे और भी खूबसूरत बनाया जा सकता है। दोस्तों, आज आपके हिस्से में है एक मिश्रित परिणामों वाला दिन, जिसमें आपको सफलता के साथ-साथ असफलता का भी सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, जो इन खट्टे मीठे क्षणों में एक समान रहेगा वही तो दोस्तों सफलता का पात्र होता है। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि आज आपका नाम होने वाला है और आपको प्रसिद्धि भी हाथ लगेगी। दोस्तों, आज आप तर्क के स्थान पर अपने दिल की आवाज़ और प्रवृत्ति के आधार पर फैसले कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों वह भी वित्त के लाभ में लाभकारी रहेंगे। आप इन दिनों फैसले लेने में सबसे अधिक महत्ता अपने मन की आवाज़ को देते हैं, लेकिन आपको भविष्य की बेहतरीनता के लिए वर्तमान समय में कुछ आराम चीज़ों को छोड़ना होगा। दोस्तों, बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। प्रेम जीवन में क्या बड़े बदलाव होंगे, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, हम आप सभी को बता दें किसी से रोमांटिक मुलाकात हो सकती है। हालांकि मामला आगे बढ़ने में आपके और आपके पार्टनर के कुछ पाप परिपक्वता आपके सामने आ सकती है। अपने पार्टनर के पिछले समय को लेकर के असुरक्षित महसूस कर सकते हैं। अपने बीच में आत्मविश्वास की भावना ना आने दें। दोस्तों, आप विश्वास की भावना ही आपके आत्मविश्वास को तोड़ सकती है। दोस्तों, इसलिए इसे छोड़ दें। यदि दोस्तों भाव के साथ शांति से चलेंगे तो आप अपने पार्टनर के साथ में मजबूत रिश्ता कायम कर सकेंगे। दोस्तों, बात करते हैं अंतिम में आपके व्यापार और करियर के बारे में। तो दोस्तों, आप एक लंबे समय से सीधे और पतले रास्ते में कठिन कार्य कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों आज आप अपने कार्य को पूरा करने के लिए प्रवंचीय चतुराई का सहारा ले सकते हैं। हालांकि दोस्तों, यह एक अनावश्यक जोखिम है। दोस्तों, लोग आसानी से आपके तंत्र को पहचान लेंगे और इसे अपराध का रूप ले सकते हैं। आपने सारों से जो प्रतिष्ठा कमाई है वह आपकी जा भी सकती है। इसलिए दोस्तों, चतुराई का सहारा ना लें, संयम से कार्य करें। तो दोस्तों, आशा करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।